तीनाराज का बचा है तुम बहुत आंक मिचोली खेल चुका है धनराज और जगराज के साथ अब ध्यान से सुनाओ जब तक मुझे फ्लॉपी या पैसा नहीं मिल जाता तुम मेरे ही कब से मरा होगे यही धनराज की बेटी है उठाला इसे उठाला भुझे जए भुझे जब लोग मुझे जड़व ज़ो जब एदेग का मत्या होगे अरे मेरी जयन तुम्हारी जगा इस डिकी में नहीं रंगिला के दिल में अफ्सोच तुम्हारे अभी उस लवर को बुलाने का टाइम नहीं में एगा आओ चलो आकल यह लो कौन है मुझे यहा लाने और आपको इस तरह बानने का क्या मतलब है देखा दीननाथ तुमने अपनी चालाकियों से भरसो मेरी बेटी को मुझ से जुदा रखा मगर आज मेरी चालाकी देख मैंने अपनी बेटी वापस पाली है आपकी बेटी? हाँ बेटी, तुम नहीं बेटी हो, मेरी अपनी अउलाद, बेटी, मैं तुम्हारे गद्मों में सारी जहां की खुशिया डाल दूगा तर्राज, तुने अउलाद का सुख पास सकता है, न अउलाद को सुख दे सकता है, क्योंकि तुने सारी जिन्दगी दुनिया को दुख ही दिये हैं, तेरी वज़े से मेरी बेटी चल गई है, तेरी वज़े से मेरी बेटी अमर राजे है, मुझसे भी चड़ गए अंकल आपको तो बेटी मिल गई लेकिन इसका क्या करें जब तक इसके दोनों सफूत हमारे हाथ नहीं आजाते तब तक इसकी हमें जरूरत है यह हमारा मेहमान है जैट क्यों आम इसे डॉक हैड़ाली कोटी में shift कर गए प्रेंट्स, आप इसे किसी भी कोटी में शिफ्ट करें, मुझे तो मेरे पेमेंट से मतलब है, मिश्र धनराज, आज मुझे फ्लॉपी मिल जाना चाहिए, वरना रुपया, मिश्र मार्शल, तुम चिंता मत करो, आज ऐसी भी प्रताप से हमें हमारी फ्लॉपी मिल जाएगी, और तुम्हें तुम्हारा रुपया, आज विश्र वेस्ट, कौन बॉइस, रंगिला, इस खदार को भी वहीं ले चलो, इसका अंतिम संसकार भी हम वहीं करेंगे, ले जाएगी, अंकल, अंकल, बेटी, तुम रुख जो बेटी, तुम युको बेटी, अनराज, अब जितनी मैं हरामी जरूर हूँ जगराज, मगर इतना हरामी नहीं हूँ, कि एक हरामी की महा हरामी आउलाद के साथ, अपनी फूल जैसी पच्ची की शादी कर दो, अंकल, माइन ये लेंक बेटी, शलाप, वरना इतनी गोलियां चलेंगी, कि तुम दोनों को कोई पैचान नहीं कर शूप महुरत निकलवा लो, वरना मैं पंडित को बुला कर तुम दोनों के चौथे का इंजाम कर दूँगा, समझे, कमाउन डैट बेटी, मैं अपने ही बना इस शडियंतर के दलदल में इतना धस चुका हूँ, कि अब मेरा उसमें से बाहर निकलना ना मुम्किन है, बेटी, और मैं नहीं चाहता कि तुम भी उसी दलदल में धस जाओ, जो बेटी, मुझे छोड़कर भाग जाओ, और जिससे तुम प्यार करती हो, उससे जाकर शादी कर लो, बेटी, लेकिन दैदी, वो अमर जी से मैं प्यार करती हूँ, ती नाना थ अंकल का ही बेटा है, बेटी, तुम अमर के पास चलिजाओ, मैं तुमसे बादा करता हूँ, कि मैं दीनाना तको बचाकर आपर के पास लेकर आओंगा बेटी, बेटी, आप, मेरी चिंटा बद करें, मेरी बच्ची, जा, भाग जा, भाग जा, नहीं दी जा, वंद बहुत कम है, जा भाग जा, जा बेटी, जा, बेटी, जा, आमर, आज मैं बहुत कुश हूँ, बहुत कुश। क्या बात है आशा? पता है अमर, तुम्हारे डैडी जिन्दा है क्या? क्या कह रही हूं तुम? हाँ अमर, मैं सच कह रही हूं और वो कोई और नहीं, मेरे अंकल दीना नाची है दीना नाची? हाँ चलो जबी दे, चलो उनके पास लेकिन अमर, वो इस वक्त अपने घर पर नहीं है तो फिर कहा है? वो मेरे डैडी के पास है तुम्हारे डैडी के पास? मगर उनकी तो हत्य आँ गई थी न? ये सब जूट है अमर सज तो ये है कि वो जिंदा है और तुम्हारे डैडी के पुराने साथी है उनका नाम, उनका नाम है धन्राज धन्राज? अमर, अमर मैं जानती है, यह सब सुनकर तुम्हारे अंदर जौला मुखी भट पड़ा होगा लेकिन तुम्हें यह जानकर खुशी होगी, कि उन्हें अपने केपर बहुत पच्तावा है और उसी का प्रश्चित करने के लिए, वो तुम बाप बेटो को मिलवाना चाहते हैं, अमर हाँ, मैं सच कह रही हूँ बेटे अच्छा हो, डैडी, आप आगए, अब आप ही अमर की सारी गलत फैमियां दूर कीजी वलत फैमी, तो हम तुम्हारी भी दूर कर देंगे तुम्हारी शादी इस टटपूंजिये से नहीं, बलके हमारे बेटे प्रेम से होगी मेरे बाप से दुश्मनी इतनी जल्दी भूल गए तुम, कि यहां भी चले आए हमारी दुश्मनी एक ड्रामा था बेटी, इस सपोले तक पहुँचने के लिए हमने तुम्हारे जरिये यह प्लान बनाया था इसका मतलब आपने मुझे धोका दिया? मुझे श्रमा रही अपने आपको आपकी बेटी कहते हुए बच्चे, जिस तरह कौर्वों ने अभी मन्यू को घिर कर मारा था आज तेरी मौद भी बिल्कुल उसी तरह होगी अभी मन्यू को चक्रव्यू से निकलने के लिए सिर्फ आधी विद्या मिली थी लेकिन तुम जैसे कमीनों के चक्रव्यू से निकलकर तुम लों का सरवनाश करने की पूरी विद्या है मेरे पास अंगिला, इसने और उसके भाई ने हमारी बहुत नीदे हराम किया है उस कुत्य के पिल्ले सुद हम बाद में हिपटेंगे फिलाल तुम इसकी बोटिया बोटिया करके कुत्तों को खिला दो चला वेली चलाओ चलाओ तुमको बोला था ना हिरो मन नहीं को ये खुबसूरत बाल, ये आखे गला चोट, गला चोटने है अरे कैसे हिरो बनो यार, मुझे मेरे पाटनर है न, वो मुझे आखे करके खुद भाई जाते है इसे पे, रंगिला, बाग जाए आसे ने तो बहुत पड़ेगी, बाग वो देखो आपका बहुत बहुत शुक्रिया, शुक्रिया तो मैं अदा करना चाहता हूँ, आप दोनों भाईयों का, जी मेरी बीवी की जान बचा कर, अजक खुद देल की सलाखों के पीछे चला गया और जबान तक नहीं खुले वो आपकी पत्नी थी, हाँ